हें यौल वेलकम बैकस वाइ चानल मैं हूँ खुशी आज में लाई हूँ कि हमें कॉनसी बीबी क्रीम यूज़ करनी चाहिए और वह बिल वहगे दिखेगा तो हमें नौमल मेकड़ लगाना है तो उसके लिए अपको हमें क्या करना है डेली यूस के लिए तो एलिए पूरा वीडियो देखना, skip मत करना आपको बहुत अच्छे से मैं explain करूँगी आपको समझ में आएगा और अगर कोई new है मेरे channel पे तो please subscribe करना मत भूलना subscribe करना, bell icon को click करना अगर मैं कोई भी new topic कोई भी new videos upload करूँ जब मैं online रहूँ तो आपको समझ में आ जाएगा आपको उसका notifications मिल जाएगा like करना मत भूलना, share करना मत भूलना और comments करना हो सके तो मैं और भी अच्छे-चे tips बताऊँगी अगर आपको कुछ tips की जरुवत है skin, hair related तो मुझे आप comment box में कमेंट करके पूछ सकते हैं चीक है सो हम आपका time waste नहीं करते हैं मैं आज मैं बढ़ाती हूँ मेरा वीडियो so let's get started so बिच में मैंने देखा था ad पे कि fair and lovely का baby cream निकला है so fair and lovely का baby cream आप लोग ने use किया है, मैंने वो time पी use किया था, लिया था दो दिन से व्यूस किया है और इतना घंदा, इतना घंदा उसका result, वो जैसे लगाते हैं हम, तो एकदम मन्स चिप चिपा और अजीब सा, उसका बहुत ही अजीब सा वो layer जो रहता है वो उपर का उपर ही रहता था फेस पे और वो अच्छे से नहीं, पर अच्छे से लगता ही नहीं था वो भहत ही अजीब लगता था फेरन लवली का उसके बाद मैने देखा मैने ट्राइ किया पॉंच का फिर मैंने पॉंच का लिए इसका पेकेजिंग मुझे बहुत अच्छा लगा तो फिर मैने ट्राइ किया यह पॉंस का पॉंस का बहुत अच्छा रिजल्ट है बट यह पॉंस का इसमें ना दो कलर आते हैं एक ओरिजनल आता है 0.1 वाला और एक 0.2 जो थोड़ा सा और डाकर कलर आता है तो आपको वो आप चेक करके ले सकते हो तो इसमें दो कलर दो शेड्स आपको आएंगे आप य कौंसा आपका की ड़ां का सकते हैं और आपक̐न से स्कीन ड़ाउन के कलर में आप ले सकते हो एक यह समय मोस्योराइजगे लगाना बढ़ेopf दिए हैं राइट भstem तो तो बहुत अजीब लगता है तो ठूदा आप्ता है और इससमें भावित that zweiten second प्रेटिन प्रेटिन इतना सब लगाने से अच्छा कुछ एक ट्राइ करते हैं जो की है बी-बी क्रीम बहुत ही अच्छी है शी सी क्रीम भी बहुत अच्छी है और प्लस इसके अंदर हमें सब्सक्रीट है वह संदेख करते हैं यह वाला कर दक्रीम तो यह पॉंस प्रेटिन लेखे आपको थोड़ा से ट्राइब लागीगा तो यह उन लोगों के लिए अच्छा है जिनकी स्किन ऑईली है तो जिनकी स्किन ऑईली है मैं उनको यह प्रिफर करूँगी पॉन्स की बीबी क्रीम लगाई हैं यह लगाने के बाद आपको वैसा फिल नहीं होगा और इसका यह अच्छे से यह अच्छे से लग भी जाता है बहुत अच्छा रिजल्ट है एकदम स्मूदली और अच्छे से लग भी जाता है यह तो अगर आप लगाओ तो यह बीबी क्रीम लगाना अगर जिसकी कर सकते हो डेली के लिए जैसे कि कोई ओफिस गुइंग गल है या कोई कोई कॉलेज गुइंग गल है तो आप यह बीबी क्रीम ट्राइ करना बहुत ही अच्छा रिजल्ट है और इसके ओपर आपको ना ही कॉंपेक लगाने की जरूरत है ना ही कोई फांडेशन लगाने की जर प्रेश देगा आपके जो डाक स्पोट से फेस पे जो भी स्पोट से वह सारे कवर कर देता है तो यह बीबी क्रीम बहुत बेस्ट है सेकेंड बीबी क्रीम है जो की है लेकमी 925 नेचरल क्रीम जो मैंने फिर ये वाला लिया था बीबी क्रीम में मुझे 30 SPF मिलता है और इसमें भी हमें SPF 30 है सो ये sun protected है और ये मैंने फिर उसके बाद इसका भी एडाया था और मुझे इसकी भी packaging बहुत अच्छी लगी थी ये करीना कपूल का आडाया था मुझे इसकी packaging बहुत अच्छी लगी थी चौन मैंने ये बाइं किया और जाधा costily भी नहिए ये ये आपको आ जायेगा 180 रुपीज में और यह भी आपको उतने में ही मिल जाएगा मिन्स कम है प्राइज भी बहुत कम है रिजनेबल है तो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा Amazon या Flipkart पर मैंने यह Flipkart से लिया था दोनों तो मैंने Flipkart से ही मंगाया था तो यह लेकमी का है CC क्रीम है यह और यह आपको यह अलोवीरा जेल का अलोवीरा भी है उसके अंदर और यह आपको थोड़ा सा ओईली दिखेगा मिन्स थोड़ा जिसका फेस बहुत ही ड्राइज है तो ड्राइज स्कीन के लिए मैं यह वाला बता बोलूंगी कि आप यह ट्राइज क स्कीन वालों के लिए नहीं है लेकमी आपको बताऊंगी इसका क्रीम कैसा है मेरी महंदी भी देखो चुप जा रही है मतलब आपको फांडेशन की जरुवत ही नहीं है और एक अलग सा शाइन भी देगा यह दिखिए आपको एक अलग सा शाइन भी देगा शाइन भी होता है वो और आपको फेस आपका शाइन भी करेगा अगर आपका स्कीन बहुत ही तो आप ये CC क्रीम लगाईए लैक में का आपका फेस अच्छे से शाहिन करेगा और रिजल्ट बहुत ही अच्छा है सो बस आज यही टॉपिक था मैंने सोचा आप लोग से BB और CC क्रीम का बता दूँ कि BB क्रीम क्या होता है और CC क्रीम क्या होता है तो मैंने चाहा कि आज मैं आप लोग को बता दू सो बस आज यही टॉपिक था I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना मत भूलना लाइक शेर कमेंट्स प्लेस करना चीक है और शेर करना अगर आपके फ्रेंड्स लोग को आप चाहते हो कि आपके फ्रेंड्स लोग यह वाला वीडियो देखिए उनको भी अगर help हो यह वीडियो तो आप उनको भी share कर सकते हो बस यही थाज मेरा अगले हम मिलते हैं अगले टॉपिक अभी अगले टॉपिक में देखती हूँ कौन सा टॉपिक मैं लो नेक्स्ट वीडियो पे हम मिलते हैं ठीक है तो टेक केर बाबाई लव यू वाल और कीप सपोर्टिंग मी थाइंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो बाबाई